इस कहानी में हम एक छोटे से गौंगी बच्ची की कहानी सुनाती हैं जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए कठनाई योग का सामना करती हैं नमस्कार मैं मुरादली हमारे चैनल पर आप लोगों का स्वागत है एक छोटे गाउं में लच्मी नाम की एक बच्ची रहती थी वह बहुत ही खुस रहती थी लच्मी के पास गरीबी के कारण कई कठनानिया थी उसके परिवार को रोजगार की कमी थी और उन्हें सदी आविसक्ताओं को पूरा करने के लिए संघर्थ करना पड़ता था लेकिन लच्मी नहीं हादी वह हमेशा अपने सपनों को पीछे लगी रहती थी उसका पहला कदम उसने सिच्छा में आगे बढ़कर उठाया गाउं में उसके स्कूल नहीं था लेकिन उसने खुद को पढ़ाई के लिए संप्रित्या कर दिया वह दूसरे गाउं जाती और पढ़ाई के लिए पूरी मेहनत करती संघर्थ और कठनाईयों के बावजूद वह अपने लच्च की और बढ़ रही थी लच्मी की ढूंडता और मेहनत ने उसे सफलता की और ले जाया उसने अपनी पढ़ाई पूरी की और उच्च सिच्छा हासिल की जब वह वापस अपने गाउं लोटी तो उसने गाउं के लिए प्राइबिट स्कूल शुरू किया वह हर बच्चे की सिच्छित करना चाहती थी उसका पढ़ना का तरीका बेहद अनोखा था जिसके कारण वहां के और उन्होंने भी अपने सपनों की पूर्टी के लिए मेहनत करना शुरू कर दिए इस तरह लच्मी ने अपने गाउं को उच्चाईयों तक ले जाने में सहायता की और लोगों को सामरिक अर्थिक और समाजिक रोप से सस्त बनाया यह कहानी हमें सिखाती है कि हमें अपने स समर्ण बनाया रखने की आवेसकता होती है जब हम अपने सपनों को प्रति विश्वास रखते हैं और मेहनत करते हैं तो हम आपतकाल में भी सफलता की और बंढ़ करते हैं तो कैसे लगी हमारी छोटी सी कहानी उम्मेद करते हैं आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो हमा को उसका नेट्रिफिकेशन मिलें